Hello Friends, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके चैनल पे मेसी पेपर बाय K.S. तो फ्रेंड्स, जो आपका चैप्टर चल रहा था मध्यकालीन चित्रकला, तो आज उसी के अंतर्गत, जिसके अंतर्गत पोल शैली और जैन शैली आती है, तो उसी के अंतर्गत आज हम मूर्ति कला के बारे में जानेंगे कि कौन क्या-क्या मूर्ति, अ, पाई गई है मध्यकालीन में। और जैसा कि मैं बता दूं कि, अ, मध्यकालीन के अंतर्गत तीन, अ, धर्म है जिसके अं-, जिससे मूर्ति पाई गई है। पहला है बौद्ध धर्म, दूसरा है ब्राह्मण धर्म और तीसरा है जैन धर्म। ये तीन धर्म से, अ, अलग-अलग मूर्तियां पाई गई है अलग-अलग स्थान से और अलग-अलग संग्रहालय में रखी गई है। और यहाँ पे बता दूँ जो सबसे ज़्यादा मूर्ति पाई गई है वो है बौद्ध धर्म से। बौद्ध धर्म से सबसे ज़्यादा मूर्ति, अ, इस मध्यकालीन में पाई गई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रमुख मूर्ति शिल्प उदाहरण। तो जो प्रमुख मूर्ति शिल्प है, आ, वही उसी के बारे में जिक्र करेंगे, क्योंकि बहुत सारी मूर्तियां पाई गई है, बहुत ज़्यादा। तो सबके बारे में नहीं जानना है क्योंकि, अ, सारा इंपॉर्टेंस नहीं है। कितना जानेंगे वैसे, अ, वैसे पढ़ाने लगे तो फिर बहुत सारा कुछ है पढ़ने के लिए, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है बस आपको वही जानना है। तो ये, अ, जो मैं, अ, जो वि-, अ, भी आपको मिलेगा मूर्ति वो सारी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर। तो सबसे, जो सबसे पहले नंबर पे है कि बौद्ध मूर्ति शिल्प। तो बौद्ध धर्म से जितने भी मूर्ति शिल्प मिले हैं उसके बारे में जिक्र हो रहा है। तो पाल शासक बौद्ध धर्मावलंबी थे, मतलब पाल शासक जो थे वो बौद्ध धर्म मानने वाले थे। अतः उनके काल में बौद्ध देवी देवताओं की सर्वाधिक मूर्तियां बनी थी। मतलब उनके काल में, मतलब उनके समय में बौद्ध देवी देवताओं से संबंधित बहुत सारी मूर्तियां बनी जो उनके जीवन की घटनाओं से संबंधित है। मतलब जो मूर्तियां बनी थी वो बौद्ध धर्म के जीवन से, जैसे वो रहन सहन, खान पान जो भी है, उनके जीवन से संबंधित मूर्तियां बनी। तो बौद्ध धर्म से प्राप्त की गई प्रमुख मूर्ति कला। तो देखते हैं बौद्ध धर्म से कौन-कौन सी मूर्ति प्राप्त की गई है। तो बुद्ध की मूर्ति, बुद्ध की बहुत सारी मूर्ति प्राप्त की है। साथ ही देवी मरीचि की मूर्ति, तारा देवी की मूर्ति, बुद्ध नीलगिरी हाथी को शांत करते हुए प्रतिमा प्राप्त की गई है। बुद्ध धर्म चक्र परिवर्तन मुद्रा में प्राप्त की गई है। ये बुद्ध धर्म चक्र परिवर्तन बहुत इंपॉर्टेंट है और बुद्ध की मूर्ति भी वैसे देखा जाए तो सारा इंपॉर्टेंट है, लेकिन बुद्ध धर्म चक्र परिवर्तन के बारे में पूछता है। फिर में फिर इस पे पद्म पाणिनि बोधिसत्व मूर्ति ये भी पूछता है। पद्म पाणि अवलोकितेश्वर की मूर्ति, मैत्रेय, मैत्रेय भी मूर्ति ही है, मूर्ति का नाम है। फिर लोकनाथ ये भी मूर्ति ही है। फिर सिद्धे कबीर, आगे आते हैं हरिति, ये भी मूर्ति है, और बोधिसत्व ये भी एक मूर्ति ही है। तो ये सारी मूर्ति जो है बौद्ध धर्म से पाई गई है। तो जानते हैं कि इस मूर्ति के अंतर्गत ये मूर्ति कैसी दिखती है, कैसी बनी है, किस संग्रहालय में रखी गई है, कहाँ से मिली है, किस शताब्दी में मिली है।
तो ये है फर्स्ट नंबर बौद्ध की मूर्ति है, ठीक है, जो कांस्य प्रतिमा मतलब कांस्य धातु से बनी हुई है ये मूर्ति। तो इस प्रतिमा में बुद्ध को सीधी खड़ी अभय मुद्रा में अंकित किया गया है। अभय मुद्रा मतलब मुद्रा का नाम है अभय, तो अभय मुद्रा में अंकित किया गया इस मूर्ति को। सिर पर अलंकृत मुकुट व गले में हार उत्कृष्ट किए गए हैं। सिर पर मुकुट पहनाया गया और गले में हार पहनाया गया हुआ। इस मूर्ति का डिजाइन ऐसा किया है कि सिर पे मुकुट है और गले में हार है। वे एक खिले हुए पद्म की चौकी पर खड़े हैं, ठीक है, खिले हुए पद्म की चौकी, चौकी जिस पर वो खड़े हैं। सिर पर अत्यंत महीन वस्त्र का आभास देने के लिए, अत्यंत महीन एक तरह से ट्रांसपेरेंट जो कपड़ा होता है वो अत्यंत महीन वस्त्र का आभास देने के लिए पैरों में दो बारीकी रेखाएं वो वस्त्र की सिलवटें दिखाई गई है। वह वस्त्र एक छोर से उनके बाएं हाथ में पकड़ाया गया। वही वस्त्र जो उन्होंने पहना है उनका एक छोर बाएं हाथ में पकड़ा हुआ है। प्रतिमा के मुख पर मंद हास्य दिखाया गया। हास्य मतलब हंसी होता है, तो प्रतिमा का जो मुख मतलब जो उनका फेस है उस पर हल्की सी हंसी दिखाई गई है। पीछे की ओर प्रतिमा का जो पीछे साइड है, बैक साइड, पीछे की ओर लंबे अर्धगोलाकार पटीखा। आप देखिएगा कि मूर्ति, बहुत सारी मूर्ति जिसके पीछे पूरा भी गोला होता है और अर्ध भी गोला होता है, जिसको पटीखा कहते हैं, ठीक है। तो पीछे की ओर, पीछे की ओर लंबे और अर्ध गोलाकार पटीखा की किनारी और किनारी को अलंकृत किया गया है। जो उसका किनारा साइड होता है उसको पूरा अच्छे से डिजाइन बनाया गया है। पाल वंश की, पाल वंश की यह प्रतिमा कुकीहार गया बिहार से प्राप्त की गई है, ठीक है, कुकीहार गया बिहार से प्राप्त की गई ये मूर्ति, जो ग्यारहवीं शताब्दी की रचना है तथा यह प्रतिमा पटना संग्रहालय में सुरक्षित है। ये जो प्रतिमा है वो पटना संग्रहालय में सुरक्षित है। तो इससे ऐसे क्वेश्चंस आ सकते हैं कि ये मूर्ति कहाँ से मिली है, बौद्धिक जो कांस्य प्रतिमा मूर्ति वो कहाँ से मिली है, तो आपको लिखना होगा कुकीहार या बिहार गया बिहार से मिली है, या फिर ये मूर्ति किस संग्रहालय में रखी है, किस संग्रहालय में सुरक्षित है, तो ये पटना संग्रहालय में सुरक्षित है, और ये किस सदी में, इसकी रचना किस सदी में हुई है, तो ग्यारहवीं शताब्दी में हुई है। तो इस तरह से क्वेश्चंस आएंगे एग्जाम में। नेक्स्ट आते हैं सेकेंड नंबर, बौद्ध प्रस्तर प्रतिमा। ये भी बौद्ध की मूर्ति जो प्रस्तर प्रतिमा मतलब प्रस्तर से बनी हुई है और भूमि स्पर्श मुद्रा में, भूमि स्पर्श मुद्रा में इन द सेंस कि ये जो मूर्ति है वो दीवार में ही गढ़ी हुई मूर्ति है, ठीक है, दीवार में ही कटिंग करके बनाई गई है। तो बौद्ध की यह प्रस्तर प्रतिमा भूमि स्पर्श मुद्रा में उत्कीर्ण की गई है।
तथा इसके अर्धगोलाकार लंबे फलक के मध्य में उत्कीर्ण किया गया है। अर्धगोलाकार में है और लंबे मतलब एक लंबाई में फलक में उत्कीर्ण, उत्कीर्ण मतलब उकेरा गया है, कटिंग किया गया है। फलक में चारों ओर बुद्ध के जीवन की आठ विशिष्ट घटनाओं को पृथक पृथक मुद्रा में अंकित किया गया। जो फलक है, फलक जो सतह है एक तरह से कह सकते हैं, उसके चारों ओर बुद्ध के जीवन की आठ विशिष्ट घटना, मतलब बुद्ध के जीवन की आठ जो अलग-अलग घटना है, पृथक पृथक मतलब अलग-अलग घटना, बुद्ध के जीवन से रिलेटेड जो आठ अलग-अलग घटना है उसको अंकित किया गया है फलक पे। बुद्ध के पद्म की चौकी पर पद्मासन मुद्रा में विराजमान दिखाए गए। इसमें जो बुद्ध है, जो मेन फिगर है बुद्ध, उसको पद्म की चौकी पर पद्मासन मुद्रा में विराजमान दिखाया गया है। उनका दायां हाथ भूमि स्पर्श मुद्रा में दिखाया गया। उनका जो दायां हाथ है वो भूमि को स्पर्श करते हुए मुद्रा में है। सर पर उर्ण तथा मस्तक के पीछे अलंकृत प्रभाव मंडल दृष्ट, दृष्टवय है, ठीक है। उनके शरीर पर जनऊ, जनऊ जो पहनते हैं उनके शरीर पर जनऊ तथा पैरों में धोती की रेखाएं उत्कीर्ण की गई है। उत्कीर्ण मतलब आ, उकेरा गया है, कटिंग मतलब एक तरह से कह सकते हैं कटिंग के थ्रू उस टाइप से उसे बनाया गया है। मूर्ति में गुप्त कला में, मूर्ति में गुप्त कला के लक्षण स्पष्ट दृष्टिगोचर होते हैं। मूर्ति में जो है गुप्त कला के लक्षण, जो गुप्त काल है उसके कला के लक्षण दृष्टिगोचर होते हैं। मतलब जो गुप्त काल में जैसी मूर्तियां बनाई जाती थी उसका थोड़ा थोड़ा लक्षण इस मूर्ति में दिखाई देता है। पॉल सेली का यह प्रतिमा फलक नालंदा, नालंदा बिहार से प्राप्त हुआ है। नालंदा बिहार से ये मूर्ति प्राप्त हुई है जो दसवीं शताब्दी की रचना है और यह प्रतिमा नालंदा संग्रहालय में सुरक्षित है। मतलब ये जो प्रतिमा नालंदा बिहार से ही मिली है और ये प्रतिमा नालंदा संग्रहालय में सुरक्षित है। अगर आप नालंदा संग्रहालय जाएंगे तो आपको ये प्रतिमा देखने को मिलेगी। और जो प्रतिमा का जिक्र कर रही हूँ, अगर इस प्रतिमा को आपको देखना कि कैसा दिखता है तो आप नेट पे सर्च कर सकते हैं, प्रतिमा आ जाएगा और आपको आ, आप देखना कि हाँ सच में उसमें ऐसे ही जो मैं जिक्र कर रही हूँ वैसे ही उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट थ्री नंबर, देवी मरीचि। देवी मरीचि की मूर्ति के बारे में जानते हैं। तो इस मूर्ति के फलक में देवी मरीचि को आठ भुजी वो साथ ही त्रिमुखी देवी के रूप में उत्कीर्ण किया गया है। मतलब आठ भुजी मतलब इस मूर्ति में जो है देवी मरीचि की आठ भुजा दिखाया गया है और साथ में त्रिमुखी मतलब तीन मुख दिखाया गया है। इस तरह से इस मूर्ति को उत्कीर्ण किया गया है। देवी ने अपने सभी हाथों में, सारे हाथों में भिन्न भिन्न प्रकार के आयुध धारण किए हुए हैं।
पाल शैली में निर्मित देवी की यह मूर्ति शिल्प बिहार प्रांत से प्राप्त हुई है। शिल्प ये मूर्ति जो शिल्प है बिहार प्रांत, बिहार प्रांत से प्राप्त की गई है, मतलब ये जो मूर्ति है वो बिहार से प्राप्त की गई है, जो लगभग नौवीं सदी की रच, जो लगभग नौवीं शताब्दी की रचना है। यह प्रतिमा भारतीय संग्रहालय कोलकाता में संरक्षित है। जो प्रतिमा है वो भारतीय संग्रहालय कोलकाता में संरक्षित है। और ये एक से एग्जाम में पूछ सकता है कि देवी मरीचि की मूर्ति किस संग्रहालय में रखी गई है, तो आपको लिखना पड़ेगा भारतीय संग्रहालय कोलकाता। नेक्स्ट आते हैं फोर्थ नंबर पे, बुद्ध नलगिरी हाथी को शांत करते हुए प्रतिमा। तो इस प्रतिमा शिल्प में बुद्ध को नलगिरी नामक हाथी को उपदेश व आशीर्वाद देकर शांत करते हुए उत्कीर्ण किया गया है। ठीक है, नलगिरी नामक हाथी को, मतलब नलगिरी नामक हाथी का जो नाम है वो नलगिरी है, उसको उपदेश देते हुए वो और साथ ही आशीर्वाद देकर उन्हें उसे शांत करते हुए उत्कीर्ण किया गया है। इस हाथी को उनके चचेरे भाई देवदत्त ने बुद्ध को मारने के लिए भेजा था। इस जो ये हाथी है जो उसको चचेरे भाई ने बुद्ध को मारने के लिए भेजा था, ये बताया जा रहा है। बुद्ध को साधु वेश में दिखाया गया है, जो इसमें बुद्ध को जो फिगर बना है उसको साधु वेश में दिखाया गया है। उनकी मुद्रा त्रिभंगी है, जो उनकी मुद्रा है वो त्रिभंगी है। गले में हार वो सिर पर मुकुट भी उत्कीर्ण किया गया है। संपूर्ण शरीर पर एक पतला पारदर्शी लंबा वस्त्र पहनाया गया है। पूरे शरीर पर इसमें भी पा, पतला पारदर्शी वस्त्र पहनाया गया है। उनकी दाएं हाथ हथनी को आशीर्वाद देने की मुद्रा में दिखाया गया। उनका दायां हाथ है, जो बुद्ध का दायां हाथ है, वो हथनी को आशीर्वाद देते हुए दिखाया गया है। बुद्ध पद्मयुक्त की एक चौकी पर खड़े हैं। बुद्ध जो है पद्मयुक्त की एक चौकी पर खड़े हैं। उसी के पास एक हथनी को उनके पैरों में झुके हुए क्षमा याचना की मुद्रा में उत्कीर्ण किया गया है। उन्हीं के पास कहा जा रहा है कि उनके पैरों के पास हथनी को दिखाया गया जो क्षमा मुद्रा में उत्कीर्ण किया गया है। यह मूर्ति बिहार से प्राप्त की गई है। जो मूर्ति है वो बिहार से प्राप्त की गई है। एंड यहाँ पे फ्रेंड्स इस मूर्ति का संग्रहालय नहीं मेंशन है, क्योंकि इस मूर्ति का संग्रहालय बुक में ही मेंशन नहीं है। बुक में नहीं है तो मुझे भी आइडिया नहीं है, और बुक में मेंशन नहीं है तो एग्जाम में भी नहीं पूछा जाएगा, ठीक है, क्योंकि यूजुअली नहीं ही पूछा जाएगा। नेक्स्ट आते हैं फाइव नंबर, तारा देवी। तारा देवी की मूर्ति। तो नालंदा से मिली तारा देवी की यह मूर्ति, जिनमें उनके गले में तीन लड़ियों वाला हार, ठीक है, तीन लड़ियों वाला हार तथा बाहों में भुज बंद है, ठीक है। तो ये जो मूर्ति है ये नालंदा से मिली है, जिनके गले में तीन लड़ियों वाला हार है और बाह में भुज बंद है। नेक्स्ट आते हैं सिक्स नंबर, बौद्ध धर्म चक्र परिवर्तन मुद्रा में, तो बौद्ध धर्म चक्र परिवर्तन मुद्रा में जो मूर्ति मिली है, तो इस मूर्ति शिल्प में बुद्ध को धर्म चक्र परिवर्तन हस्त मुद्रा में बैठे हुए अंकित किया गया है। ये जो मूर्ति है बुद्ध को धर्म चक्र परिवर्तन मुद्रा में, जो धर्म चक्र परिवर्तन मुद्रा है उसमें बैठे हुए अंकित किया गया है। इनके दोनों दो अन्य आकृतियों में बुद्ध को साधु वेश में अंकित किया गया है, ठीक है। इसमें जो बुद्ध है उनको साधु वेश में अंकित किया गया है, जिसमें जिसमें से दाएं ओर उन्हें वृद्ध मुद्रा तथा बाएं ओर अभय मुद्रा में खड़े हुए अंकित किया गया है। दाएं ओर वृद्ध मतलब बूढ़े वृद्ध मुद्रा में और तथा बाएं ओर अभय मुद्रा में खड़े हुए अंकित किया गया है। ऊपर की ओर भी दो वृद्ध को पद्म पद्मासन के पद्मासन में ध्यान मुद्रा में बैठे हुए अंकित किया गया है और ऊपर की ओर भी दो बुद्ध को अंकित किया गया है जो ध्यान मुद्रा में बैठे हुए अंकित किया गया है। बुद्ध के मस्तक पर अलंकृत मुकुट बनाया गया है। बुद्ध का जो सर है उस पर मुकुट मुकुट बनाया गया है। गले में गले में भी अलंकरण युक्त माला उत्कीर्ण है। अन्य पालवंशीय मूर्ति शिल्प की ही भांति पतला पारदर्शी वस्त्र पहनाया गया, मतलब इसमें भी पतला पारदर्शी वस्त्र ही पहनाया गया है। उनकी मुकुट के ऊपर एक फूल का अलंकरण है। मूर्ति के जो मुकुट है उसके ऊपर एक फूल का मुकुट पे ही, मुकुट के ऊपर एक फूल का अलंकरण, फूल दिखाया गया है, अलंकृत किया गया है, जो सारनाथ की घटना को चिन्हित करता है, जो सारनाथ की घटना को चिन्हित करता है जहां बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया था। सारनाथ में ही बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया था, ठीक है, अपने पांच शिष्यों को दिया था प्रथम उपदेश और एक पेड़ के नीचे दिया था सबसे पहले। अगर नहीं पता है तो एक पेड़ के नीचे पांच शिष्य को सारनाथ में उन्होंने प्रथम अपना उद्देश्य दिया था। जब आप सारनाथ जाएंगे घूमने तो वहाँ पे एकदम वैसा बना हुआ है एक पेड़ के नीचे जहाँ पे बुद्ध जी बैठे और सामने पांच शिष्य बैठे हैं और वो उपदेश दे रहे हैं। यह प्रतिमा बोध गया बिहार से प्राप्त हुई है, जो ग्यारहवीं शताब्दी की रचना है। नेक्स्ट आते हैं सेवन नंबर, पद्मपाणि बोधिसत्व मूर्ति शिल्प। तो इसके बारे में जानते हैं। पद्मपाणि बोधिसत्व नौवीं शताब्दी की पालकालीन मूर्ति भारत कला भवन वाराणसी में संरक्षित है। तो ये जो मूर्ति है वो ये मूर्ति पालकालीन की है और ये भारत कला भवन वाराणसी में संरक्षित है, जिसमें मूर्ति के परिकर में बुद्ध के जीवन से संबंधित पांच प्रमुख घटनाओं की छोटी आकृतियां उकेरी गई है, ठीक है। उनकी घटनाओं से संबंधित पांच छोटी-छोटी आकृतियां उकेरी गई है, बनाई गई है, जिसमें जो पहला है, पहला जो आकृति है वो है तप स्यारत बुद्ध, दूसरा जो है धर्म चक्र परिवर्तन, तीसरा जो उकेरा गया है वो है परिनिर्वाण, चौथा जो है वो है बुद्ध जन्म और पांचवा जो है वो है नलगिरी दमन से संबंधित दृश्य उकेरे गए हैं। इस मूर्ति में ना तो अलंकरण पर बहुत अधिक बल है, अलंकरण मतलब जो छोटे-छोटे महीन डिजाइन होते हैं उस पर बहुत अधिक बल नहीं दिया गया, और ना ही परिकर के शेष भाग को अलग आकृतियां से भरा, आकृतियों से भरा गया। जो परिकर है इसका, उसके शेष भाग पर आकृतियों से भरा भी नहीं गया है। एंड लास्ट बात करते हैं एट नंबर, जो ये भी बुद्ध, बौद्ध धर्म से रिलेटेड मूर्ति है, तो मैत्रेय मूर्ति शिल्प, तो विशनपुर गया से मैत्रेय की एक मूर्ति प्राप्त हुई है, ठीक है, जिसमें वे त्रिभंगी मुद्रा में खड़े हैं। वो उनकी अभय मुद्रा अत्यंत दर्शनीय है। आकृति में शरीर भरा हुआ और अंग प्रत्यंग कोमल और गोलाई किए हुए हैं। आकृति में जो शरीर है वो भरा हुआ है और अंग प्रत्यंग कोमल, उनका अंग है वो प-, आ, कोमल, आ, आभास दिलाता है और कोमल और गोलाई किए हुए हैं। कोपाल चिकनी और भरे हुए तथा नासिक ऊंची है। कोपाल मतलब माथा जो है उनका वो चिकना है और जो नासिक मतलब नाक है जो इसका है, नासिक मतलब नाक, वो क्या है, ऊंची दिखाई गई है। तो फ्रेंड्स इतना जो मूर्ति है, ये सारी मूर्ति जो आठ मूर्ति का जिक्र किया सारे इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में ही पढ़ना है, इससे ज़्यादा मूर्ति नहीं पढ़ना है। अगर क्वेश्चन आएगा तो इसी से रिलेटेड आएगा, इससे बाहर नहीं आएगा। तो ये जो है ये बौद्ध धर्म से मिली है, जो पाल शैली के अंतर्गत आती है ये मूर्तियाँ सारी। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही, और जो कल का वीडियो होगा उसमें मैं बात करूंगी ब्राह्मण धर्म से जो मूर्ति मिली है और जैन धर्म से मूर्ति मिली है। वैसे तो बहुत सारी मूर्ति है, आ, लेकिन इतना पढ़ना नहीं है आप लोगों को, ठीक है। तो मैंने जितना भी होता है कि जो सेलेक्टेड है पूरा पढ़ के, फिर सेलेक्टेड जितना भी सिलेक्टेड है मैंने सिर्फ उस पर नोट्स बनाए हैं ताकि आपको सिर्फ उसमें ही पढ़ना पड़े। एंट्रेंस में बहुत ज़्यादा मतलब डीपली नहीं पूछा जाता है, ऊपर ऊपर पूछा जाता है। तो ऊपर ऊपर जो मूर्ति है मैंने आपको बता दिया और इसी के अंतर्गत आपके एग्जाम में क्वेश्चंस मैच करेंगे, आएंगे। तो I hope friends आपको वीडियो पसंद आया हो, तो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर लीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि आपको मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो फ्रेंड्स मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, नमस्ते।